तुम्हारे दिमाग में पक्का ही क्वेश्चन आ रहा होगा, काश हम मैम पास होते और मैम से हम ये क्वेश्चन पूछ पाते कि उसमें कैंडल वैंडल जला के कभी नहीं होना चाहिए, दिया पूरा टाइम जलाकर।
है बिना किसी खिड़की विड़की के। करें क्योंकि जब वो बर्न
अगर मैं बोलूं मेरे पास मायोग्लोबिन है और मेरे पास हीमोग्लोबिन है, मैंने दोनों को ऑक्सीजन दिया, सबसे पहले कौन हंड्रेड परसेंट सैचुरेट होगा?
जो गैस हमारे अंदर
वो अंदर जा चुकी है बॉडी में, अब वो जैसे ही उसको आप एकदम से लो प्रेशर देना शुरू करोगे तो वो गैस आपके टिश्यूज में से बाहर आनी शुरू होगी। Hello everyone and welcome to Raftaar series and I am Diksha Sharma, your zoology teacher.
tissues
So far we have studied a lot of things about the human respiratory system. हमने breathing के बारे में डिस्कशन किया, Respiration के बारे में किया। तो चलो बेटा, जो हमने प्रीवियस क्लास में किया था, क्या किया था हमने प्रीवियस क्लास में? हमने पढ़ा था कि कैसे हमारी गैसेस एक्सचेंज होती हैं और कैसे ट्रांसपोर्ट होती हैं। याद है या नहीं याद है? देखें चलें फिर ब्लैक एंड वाइट दुनिया में। तो हमने बेटा किया था कि किस तरह से कि किस तरह से आपकी जो ऑक्सीजन एंड CO2 exchange हुआ और कैसे उसका ट्रांसपोर्ट हुआ। अब देखते हैं आगे, आगे का कि कैसे वो ऑक्सीजन का क्या हुआ, CO2 का अंदर क्या हुआ, कैसे वो ट्रांसपोर्ट हुआ। हमने बात किया ये कैसे जाता है, ऐसे जाता है, बट एक्चुअल में क्या होता है, let's see. Okay, बात करते हैं बेटा ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट की। ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट को समझने के लिए हमें एक कर्व समझनी होगी। इस कर्व का नाम है ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व। क्या नाम है? Oxygen dissociation curve. Oxygen dissociation curve बच्चे क्या होता है? ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व क्या होता है? ये एक हम ग्राफ बनाते हैं, जो ग्राफ हम प्लॉट करते हैं between the percent saturation of haemoglobin and PO2। चलो देखते हैं क्या है। क्या मैम टफ से वर्ड बोल रही है यार, देखें क्या बोल रही है मैडम। ओके let's see. Okay ये तो रिकॉग्नाइज ही नहीं कर रहा यार मुझे, कर लिया। <laughs> चलो तो बेटा यहाँ पर आपके पास एक ग्राफ बनेगा, ग्राफ बनेगा। इस ग्राफ में बेटा एक एक्सिस पे होगा partial pressure of oxygen, partial pressure of oxygen, और दूसरी तरफ इधर होगा percentage saturation of haemoglobin, percentage saturation of haemoglobin. ठीक है, हमने लास्ट क्लास में किया था कि जो आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है उसमें आपका जो PO2 की वैल्यू है अराउंड 95 mm ऑफ मर्करी है, राइट। और वेयर जो आपका डीऑक्सीजनेटेड है उसके अराउंड 40 mm ऑफ मर्करी है। इतना ही किया था ना हमने। जैसे टिश्यूज की बात करें तो टिश्यूज के अराउंड आपका क्या है, 40-45 की वैल्यू रहती है, 40 ऑक्सीजन एंड CO2 45, ठीक है, ये रहता है अगर हम टिश्यूज की बात करें।
तो यहाँ पर बेटा जब हम इन दोनों को देखते हैं, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन और परसेंट सैचुरेशन ऑफ हीमोग्लोबिन, मतलब हीमोग्लोबिन के साथ कितना ऑक्सीजन लगा हुआ है, अगर इसको देखते हैं तो एक यहाँ पर आपके पास कर्व आती है which is a sigmoid curve like this, the sigmoid curve, S shape curve, right. तो जब भी हम पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन और परसेंट सैचुरेशन को प्लॉट करते हैं, which curve do we obtain? We obtain sigmoid curve, S shape curve. अब ये क्यों होती है, कैसे होती है, लेट्स सी। अब यहाँ पर पैरामीटर्स क्या है, हमने कहा यहाँ पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का, यहाँ पर परसेंटेज सैचुरेशन है। इमेजिन यहाँ 50% सैचुरेशन है और यहाँ पर 100% सैचुरेशन, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ 50% सैचुरेशन आपका होता है अराउंड 20 और 30 के बीच में, 20 और 30 के बीच में ये पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का, लेट्स जस्ट ड्रॉ इट, 10 20 30 <clears throat> 40 50 60 70 80 90, ठीक है। ये ग्राफ थोड़ा हम आगे ले जाते हैं लाइक दिस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बेटा नियरली 100% सैचुरेशन शो कर रहा है, जब उसका 90 अबव क्या आ रहा है, उसका 90 अबव क्या आ रहा है बेटा, पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का। तो ये सिनेरियो आपको बेटा कहाँ पर दिखता है, ये दिखता है पल्मोनरी वेन में, जहाँ पर आपका, जहाँ पर आपका ब्लड क्या है बेटा, ऑक्सीजन कह सकते हैं, देयर इज ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो ये सिनेरियो दैट मीन्स जहाँ 50% वो हीमोग्लोबिन सैचुरेटेड ऑक्सीजन के साथ, ये कहाँ पर दिखेगा, जहाँ पर आपका ब्लड क्या है, डीऑक्सीजन, ठीक है। तो ये ग्राफ से हमें क्या पता चला, हमें पता चला जैसे जैसे हम पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का बढ़ाते हैं वैसे वैसे आपका हीमोग्लोबिन सैचुरेट होने लगता है। जहां हम 100% सैचुरेशन दिखा रहे हैं वहां 90 अबव की वैल्यू आप देख सकते हैं बेटा, ठीक है। तो इसीलिए whenever you increase, whenever you increase, okay, the partial pressure of oxygen, there is increase in, there is increase in percentage saturation of hemoglobin. मतलब हीमोग्लोबिन सैचुरेशन का मतलब फॉर्मेशन ऑफ ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ठीक है। ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनेगा जब आप PO2 की वैल्यू इंक्रीज करोगे। जिस पार्शियल प्रेशर पर, ऑक्सीजन के पार्शियल प्रेशर पर आपका आधा हीमोग्लोबिन, आपका आधा हीमोग्लोबिन सैचुरेट हो चुका है ऑक्सीजन के साथ, उसे हम कहते हैं P50 वैल्यू। तो यहाँ पर बेटा अराउंड 25 की जो वैल्यू आ रही है that is your P50 value. What is P50 value? It is that partial pressure of oxygen where 50% hemoglobin is saturated with oxygen. क्या ये बात आप सबको समझ में आई बेटा?
यस, इसको दोबारा से देखो, दोबारा बता रही हूं मैं आप सबको। देखो हमने जैसे जैसे पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का बढ़ाया वैसे वैसे आपका सैचुरेशन बढ़ी। सैचुरेशन का मतलब है ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ना, ठीक है। हंड्रेड परसेंट सैचुरेशन कहाँ पर आ रही है, जहाँ पे आपका नाइन्टी अबव क्या है आपका पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन का। इसके एग्जाम्पल जैसे हमारे पल्मोनरी वेन में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और ऑक्सीजनेटेड ब्लड की जो पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन ये अराउंड 95 mm ऑफ मर्करी होती है। So there is a proof, right. तो बेटा इससे हमें क्या पता चलता है, इससे हमें एक रिलेशनशिप पता चलता है पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का और हीमोग्लोबिन के लगने से। तो क्या मैं ये कह सकती हूँ, इसको, इस सबको पढ़कर डिड्यूस कर सकते हैं हम कि आप अगर कहीं पर पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का ज्यादा है तो हीमोग्लोबिन भी ऑक्सीजन के साथ लगा होगा, सैचुरेटेड होगा। अगर पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का कम होता है तो हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन की डिसोसिएशन होगी, होगी ना। मतलब अगर मैं इसको रिवर्स लेकर आ रही हूँ, मैं पार्शियल प्रेशर कम कर दे रही हूँ, मैं पार्शियल प्रेशर कम कर दे रही हूँ, तो यहाँ पर हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से टूटना शुरू होगा। तभी इस कर्व का नाम क्या है, oxygen dissociation curve, right? So whenever you're increasing the partial pressure, there is increase in saturation of hemoglobin. That means यहाँ पर ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनना शुरू होगा। जैसे जैसे there is decrease in partial pressure of oxygen, उससे क्या होगा बेटा, there is dissociation of oxyhemoglobin, dissociation of oxyhemoglobin. तो ये ट्रेंड हमें इससे पता चलता है और यही आपको ये ग्राफ बताता है। तभी इस ग्राफ का नाम क्या है, ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व, राइट। तो ये था बेटा ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व का बेसिक, कि ये क्या है, कैसे होता है। बट ये ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व अलग अलग फैक्टर्स के होने से भी चेंज हो सकता है। ये एक नॉर्मल बंदे में है, ठीक है। अब अगर हमारे बॉडी में कुछ चीज़ें ऑल्टर होती हैं, कुछ डिफरेंसेस आते हैं, जैसे एक मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, partial pressure of CO2 increases, तो उस टाइम पर ये जो कर्व है ये इधर उधर हो सकता है। So there can be a right shift to the curve and there can be a left shift to the curve. Let's see what is that. देखते हैं बेटा। अगर मैं बोलूं बेटा, ये मेरे पास ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व है नॉर्मल बंदे की, नॉर्मल कंडीशन, ठीक है। अब ये जो बेटा कर्व है, ये जो कर्व है ये इधर भी जा सकती है, दैट मींस राइट शिफ्ट भी कर सकती है, ये इधर भी जा सकती है, दैट मींस लेफ्ट शिफ्ट भी कर सकती है। ओके, अब देखते हैं। राइट शिफ्ट मतलब ये इधर गई, लेफ्ट शिफ्ट मतलब ये इधर गई। अब हमने जो लेफ्ट शिफ्ट है इसको हम गुड शिफ्ट बोल देते हैं, लेफ्ट को गुड कह देते हैं और राइट को बैड कह देते हैं, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखना।
क्यों और कैसे, लेट्स सी। मैंने कहा P50 वैल्यू क्या होती है? P50 वैल्यू होती है, ये वो पार्शियल प्रेशर है ऑक्सीजन का जहां पर आपका आधा हीमोग्लोबिन सैचुरेटेड है, जहां पर आपका आधा हीमोग्लोबिन सैचुरेटेड है ऑक्सीजन के साथ। अगर मेरे पास एक कंडीशन है जहां पर कम P50 वैल्यू में, जहां पर कम P50 वैल्यू में आपका हीमोग्लोबिन 50% सैचुरेट हो रहा है। दूसरी मेरे पास सिचुएशन है ज्यादा P50 वैल्यू में मेरा हीमोग्लोबिन 50% सैचुरेट हो रहा है। कहने का मतलब अगर मेरा कम P50 वैल्यू मतलब कम पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन पे मेरा हीमोग्लोबिन 50% सैचुरेट हो रहा है तो अच्छी बात है। अगर मेरा ज़्यादा पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का यूज़ करके P50 वैल्यू अचीव हो रही है और मेरा ऑक्सीजन 50% या कह लो हीमोग्लोबिन लग रहा है, 50% सैचुरेशन हो रही है, तो वो तो बुरी बात हुई ना। इधर देखो, अगर मेरे पास ये 50% है बेटा, ये 50% है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी P50 वैल्यू इधर आ रही है, इधर देखो इधर, इसकी P50 वैल्यू बेटा इधर आ रही है और इसकी P50 वैल्यू इधर आ रही है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा P50 वैल्यू इसकी हुई लार्जेस्ट, एक इसकी नॉर्मल की और इसकी, ठीक है। ये सबसे कम है, least, and this is the most. तो दैट मीन्स राइट शिफ्ट तो बैड हुई क्योंकि ये ज्यादा ऑक्सीजन यूज कर रहा है, फिर जाके 50% सैचुरेट हो रहा है, ठीक है। तो ऐसे कुछ फैक्टर्स होते हैं जो आपकी इस कर्व को राइट की तरफ शिफ्ट कर देते हैं, कुछ फैक्टर्स होते हैं जो लेफ्ट की तरफ शिफ्ट करते हैं। Let's see what are these factors. First of all बेटा, there is another gas which is CO2। तो अगर पार्शियल प्रेशर CO2 का ज्यादा है, अगर CO2 का पार्शियल प्रेशर ज्यादा है तो उससे कौन सी शिफ्ट होगी? राइट शिफ्ट होगी। तो पहला फैक्टर हम करते हैं, if there is increase in partial pressure of CO2 there will be right shift. इसका ऑपोजिट कर दो, less partial pressure of CO2 there will be left shift. Now why CO2 causes right shift, let's see. बेटा जो भी राइट शिफ्ट वाले फैक्टर्स होंगे, जो भी राइट शिफ्ट वाले फैक्टर्स होंगे वो आपके हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन से उतारेंगे। इस बात को दिमाग में अच्छे से देख लो, बांध लो। जो भी राइट शिफ्ट वाले फैक्टर्स होंगे वो आपके ऑक्सीजन को हीमोग्लोबिन से उतारेंगे। जो लेफ्ट शिफ्ट वाले होंगे वो क्या करेंगे, दे विल मेक श्योर कि आपका क्या हो, एसोसिएशन हो, किससे, ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन से। तो अभी बेटा अगर PCO2 ज्यादा है, हम कौन सी शिफ्ट कर रहे हैं यहाँ पर, we are talking about the right shift, ठीक है। जब भी PCO2 ज्यादा होता है तो जब भी CO2 आता है तो बेटा आपने एक रिएक्शन किया था, वो वाटर के साथ रिएक्ट करता है, करता है, और ये वाटर के साथ जब भी रिएक्ट करता है in the presence of enzyme carbonic anhydrase, carbonic anhydrase, ये क्या बनाता है बेटा, ये बनाता है कार्बोनिक एसिड।
which further dissociates into H positive ion plus bicarbonate. यही होता है। तो मतलब अगर PCO2 ज़्यादा होगा, अगर PCO2 ज़्यादा होगा तो वो H पॉजिटिव आयन ज़्यादा बनाएगा। तो जो ये H पॉजिटिव आयंस होते हैं ये क्या करते हैं बेटा, ये जो H पॉजिटिव आयंस होते हैं ये बहुत बुरे हैं। ये HbO2 को ऑक्सीजन से लगने नहीं देते, खुद लग जाते हैं और बना देते हैं HbH और ऑक्सीजन को कर देते हैं release. So these H positive ions, what are they doing? What are they doing? They are, they are what they are doing? ये HbO2 को तोड़ रहे हैं, ये डिसोसिएशन करते हैं, ये डिसोसिएशन करते हैं HbO2 का। सो अल्टीमेटली इस रिएक्शन से क्या पता चल रहा है, there is dissociation of HbO2। ठीक है, तो अब आपको इस रिएक्शन को रिवर्स करने के लिए क्या करना होगा, you have to increase the partial pressure of oxygen, जिससे P50 वैल्यू बढ़ेगी और शिफ्ट राइट की तरफ, राइट। तो इससे आपको क्या करना होगा, to form HbO2 partial pressure of oxygen should be increase. और बेटा जब ये इंक्रीज होगा पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का, इंक्रीज इन PO2 मतलब आपको ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा चाहिए, there will be increase in P50, the shift will be right side. तो यहाँ पर क्या होगा, ठीक है, तो यहाँ पर हम दूसरे फैक्टर पर भी गिरते हैं। दूसरा फैक्टर क्या है बेटा, इंक्रीज इन H पॉजिटिव। यही बात हुई ना। तो ये दोनों फैक्टर तो आपस में जुड़े हुए हैं। तो जब भी PCO2 मतलब पार्शियल प्रेशर CO2 का बढ़ेगा तो H पॉजिटिव आयन बढ़ेंगे, जिससे pH गिरेगी। तो ऑपोजिट आप कर दो लेफ्ट शिफ्ट में, there is low H positive ion, there is increase. ठीक है, इसका हम कंपैरिजन कर रहे हैं। ओके, तो जब भी लो पीएच होगी H पॉजिटिव आयन बढ़ते हैं, लो पीएच मतलब एसिडिक और H positive ion acidic conditions create. Fine. फिर बेटा अगला फैक्टर आता है, फिर आता है बेटा अगला फैक्टर, दैट इज टेम्परेचर। अगला फैक्टर क्या है, temperature. Whenever there is increase in temperature, whenever there is increase in temperature, जब भी बेटा टेम्परेचर बढ़ता है तो जो प्रोटीन्स होते हैं वो टूटने शुरू होते हैं। इस प्रोसेस को कहते हैं डीनेचरेशन। क्या कहते हैं, डीनेचरेशन। डीनेचरेशन एक ऐसा प्रोसेस है, अगर किसी प्रोटीन को आप हीट अप करते हो तो उसके बॉन्ड्स टूट जाते हैं, वो प्रोटीन डिसोसिएट हो जाता है।
अगर बॉडी में टेम्परेचर बढ़ेगा तो उससे हीमोग्लोबिन में जो ग्लोबिन है अमीनो एसिड का बना हुआ प्रोटीन पार्ट जो है, जो हमने लास्ट क्लास में भी किया था, वो प्रोटीन पार्ट टूटने लगता है, जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन टोटली बाइंड नहीं कर पाते and there leads to the dissociation of oxy haemoglobin. तो अल्टीमेटली टेम्परेचर बढ़ाने से ऑक्सी हीमोग्लोबिन टूट रहा है, तो शिफ्ट कहाँ जाएगी? राइट साइड पे। और तीसरा जो आपका नेक्स्ट फैक्टर जो है that is two three B P G. BPG क्या है? बायफॉस्फोग्लिसरेट। ये जब आप ग्लाइकोलाइसिस पढ़ोगे तो उसमें एक आपको कंपाउंड मिलेगा बीपीजी। ये बीपीजी क्या करता है बेटा? ये भी जो अमीनो एसिड वाला पार्ट होता है उसके साथ जाके लग जाता है, जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर टूट जाता है और वो ऑक्सीजन के साथ नहीं जुड़ता। तो technically temperature and BPG both are playing the same role. वो हीमोग्लोबिन के स्ट्रक्चर को खराब कर रहे हैं जिससे ऑक्सीजन, राइट। तो अगर यहाँ पर हम लेफ्ट शिफ्ट में लिखें there should be less temperature and less BP. तो ये सारे फैक्टर्स बेटा आपका क्या करवाएँगे? ये सब करवाएँगे आपकी लेफ्ट शिफ्ट और वो सब करवाएँगे आपकी right shift. Let's write about the temperature वाला भी, टेम्परेचर वाले के बारे में भी लिख देते हैं बेटा। चलो write down about the temperature. अगला फैक्टर क्या हमने किया? Temperature. Increase in temperature destroys structure of hemoglobin, which causes dissociation of oxyhemoglobin and increases P50 value, जिससे शिफ्ट कहाँ जाएगी? Right side. 2,3 BPG का पूरा नाम है 2,3 BPG, डिपेंडिंग अपॉन कि उसमें फॉस्फेट कहाँ कहाँ लगा है। 2,3 biphosphoglycerate, short form 2,3 या बीपीजी भी, ठीक है। ये क्या करता है? It is an intermediate product, is an intermediate product of glycolysis. तब ग्लाइकोलाइसिस में बीच में बनता है ये कहीं। It destroys, it destroys the structure of hemoglobin, right? उससे क्या होगा? सेम थिंग, राइट शिफ्ट होगी। क्यों? There will be dissociation of what बेटा? किसका डिसोसिएशन होगा? आपका ऑक्सी हीमोग्लोबिन का।
ऑल राइट, तो बेटा ये था क्या क्या फैक्टर्स लेफ्ट शिफ्ट करते हैं, राइट शिफ्ट करते हैं। तो याद रखना क्या क्या फैक्टर्स आपके बेटा राइट शिफ्ट कर रहे हैं, तो लेफ्ट शिफ्ट वाला याद ही नहीं करना पड़ेगा ना यार, ठीक है। राइट शिफ्ट में हमेशा पी फिफ्टी वैल्यू बड़ी होती है, लेफ्ट शिफ्ट में हमेशा पी फिफ्टी वैल्यू कम होती है। राइट शिफ्ट किससे होता है? अगर सी ओ टू बढ़े, जिससे एच पॉजिटिव आयन बढ़ेंगे, पी एच गिरेगी, टेम्परेचर बढ़ा एंड टू थ्री बी पी जी बढ़ा। बेसिकली बेटा इसमें सारे फैक्टर बढ़े हुए हैं, एक को छोड़ के, दैट इज पी एच। तो ऐसे याद कर लेना, इससे आपकी शिफ्ट क्या जाएगी, राइट की तरफ जाएगी, ठीक है। तो ये एक तरह का ग्राफ है जो हम ब्लड में देखते हैं कि किधर किधर आपका पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का बढ़ाने से हीमोग्लोबिन की कैसे सैचुरेशन है। फाइन, ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं बच्चा। आगे बेटा हम पढ़ेंगे कि किस तरह से कि आ, किस तरह से आपके जैसे एक मायोग्लोबिन होते हैं, होता है ना मायोग्लोबिन, आपका एक मायोग्लोबिन होता है और कह लो कि आपका एक फीटल हीमोग्लोबिन होता है, एक हमारा अडल्ट हीमोग्लोबिन होता है। तीनों में ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व अलग बनती है और क्यों बनती है? देखो, जब तुम फीटस थे, ठीक है, एम्ब्रियो थे, तो तुम्हारे हीमोग्लोबिन में और जो तुम्हारे में अब हीमोग्लोबिन है उसमें फर्क था। फर्क क्या था बेटा? चेन में। हमारे हीमोग्लोबिन क्या में क्या क्या चेन थी, क्या पढ़ा था हमने लास्ट क्लास में? दो अल्फा दो बीटा। फीटस में दो अल्फा दो गामा होती, ठीक है, जिसकी वजह से जो अफिनिटी होती है, जो जुड़ाव होता है ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन को लेकर, वो ज्यादा होता है फीटस, बिकॉज वहां पर चेन कौन सी है, गामा, उसकी एफिनिटी, उसका जुड़ाव ज्यादा होता है ऑक्सीजन से हमारे जो बीटा के मुकाबले, राइट। दूसरी बात, अगर मैं मायोग्लोबिन की बात करूं, मायोग्लोबिन भी एक पिगमेंट है, है ना। मायोग्लोबिन पिगमेंट आपको मसल में मिलता है, तो मायोग्लोबिन पिगमेंट में एक आयरन होता है और हम में चार आयरन होते हैं। अगर मैं एक और चार को कंपेयर करूं तो किसमें जल्दी ऑक्सीजन जुड़ेगा? जिसमें कम आयरन है। टाइम की अगर बात करें, अगर मैं बोलूं मेरे पास मायोग्लोबिन है और मेरे पास हीमोग्लोबिन है, मैंने दोनों को ऑक्सीजन दिया, सबसे पहले कौन हंड्रेड परसेंट सैचुरेट होगा? वो होगा आपका मायोग्लोबिन। क्यों? उसके पास तो एक ही आयरन है, उसको तो एक ही ऑक्सीजन से जुड़ना है, तो वो तो जल्दी सैचुरेट हो गया, वो तो जल्दी कंप्लीट हो गया। वेयर एज जिसको चार से जुड़ना है वो धीरे होगा। अगर मैं बोलूं कि एक बंदे ने एक ही चपाती खानी है, दूसरे ने चार खानी है, तो कौन अपना खाना, अपना मील जल्दी फिनिश करेगा? कौन करेगा? जिसने एक ही चपाती खानी, ठीक है, क्योंकि वो कम खाएगा, जल्दी कर देगा। सिमिलरली मायोग्लोबिन और हीमोग्लोबिन के साथ यही होता है, इसीलिए इनकी ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व में थोड़ा सा फर्क होता है। चलिए देखिए, अगर ये मेरे पास ग्राफ है, यहाँ पर पार्शियल प्रेशर है ऑक्सीजन का, इधर है परसेंटेज सैचुरेशन।
हमारे पास बेटा एक कर्व बनती है आपके अडल्ट हीमोग्लोबिन की, लाइक दिस। फिर उसके बाद उससे कम पी फिफ्टी वैल्यू में बनती है फीटल हीमोग्लोबिन की, और सबसे कम, कम वैल्यू में, सबसे कम वैल्यू में किसकी कर्व बनती है? आपके मायोग्लोबिन, लाइक दिस, ठीक है। तो ये ब्लू वाली कर्व किसकी है बेटा? मायोग्लोबिन की। What is a myoglobin? It is a oxygen carrier present in muscle. जैसे ब्लड में हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन कैरी करता है, वैसे ही मसल में मायोग्लोबिन करता है। फिर उसके बाद बेटा ये है आपका फीटल हीमोग्लोबिन और ये है अडल्ट हीमोग्लोबिन, ठीक है। अडल्ट हीमोग्लोबिन में दो अल्फा दो बीटा चेन होती हैं, इसमें दो अल्फा दो गामा होती है। और एफिनिटी क्या होती है इसकी ऑक्सीजन के लिए? एफिनिटी मोर टू ऑक्सीजन, ठीक है। इसीलिए अगर आप देखोगे, अगर फिफ्टी परसेंट सैचुरेशन इधर है, इसकी पी फिफ्टी वैल्यू तो देखो बिल्कुल ही कम है, इसकी पी फिफ्टी वैल्यू थोड़ी और ज़्यादा, इसकी सबसे ज़्यादा। तो this one has the highest P fifty, इसकी सबसे कम पी। इन दोनों को कंपेयर करो हीमोग्लोबिन को, तो फीटल की पी फिफ्टी वैल्यू कम है, ओके। तो वो उतनी ही जल्दी क्या कर रहे हैं, सैचुरेट कर रहे हैं। तो ये था बेटा तीनों का कंपैरिजन। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। आगे हम पढ़ेंगे कि ये गैसेस एक्चुअल में मूव कैसे करती हैं, कैसे मूव करती हैं, कैसे जाती हैं आगे, अब ये पढ़ेंगे। देखो बच्चा लोग, यहाँ पर हमारे पास जो गैसियस एक्सचेंज हो रहा है वो दो जगह पर हो रहा है। कल मैंने आपको रटवाई थी ना एक बात कि हमारे पास जो गैसेस एक्सचेंज होती है, एक होती है एल्वियोलाई ब्लड के बीच में और दूसरी ब्लड और टिश्यूज के बीच में। यही अब ये एक्चुअल में पूरा केमिकल फंडा वहां पर क्या चलता है, चलो वो सबसे पहले हम बात करेंगे बेटा टिश्यूज, बात करेंगे tissues. Okay, let's talk about tissues. ये आपके टिश्यूज हैं, ठीक है, योर टिश्यू, ठीक है। टिश्यूज के पास आती है बेटा ब्लड कैपिलरी, ये एंडोथीलियम हुई ब्लड कैपिलरी की, this is your blood capillary. अब ब्लड कैपिलरी के अंदर होता है आरबीसी। ब्लड कैपिलरी के अंदर क्या होता है बेटा? आरबीसी। यही पढ़ा था हमने, यही किया था, ठीक है। अब बेटा जो आपके टिश्यूज होते हैं, टिश्यूज में चल रही होती है सेलुलर Respiration. टिश्यूज में क्या चल रहा है? सेलुलर Respiration. वो अपने ग्लूकोज को ऑक्सीजन देगा, तोड़ेगा और वहां पर बनाएगा बेटा एनर्जी और रिलीज करेगा सी ओ टू। तो यहाँ पर बेटा टिश्यूज ने क्या प्रोड्यूस किया? सी ओ टू। अब ये सी ओ टू कुछ तो ब्लड प्लाज्मा में सीधा ही चला जाएगा, ये ब्लड वेसल है, इसमें ब्लड है ना बेटा, तो कुछ तो कितना परसेंट, सेवन परसेंट प्लाज्मा में डिसॉल्व फॉर्म में जाएगा, ठीक है। कुछ आपका हीमोग्लोबिन के साथ लगेगा CO2 20 to 25% हीमोग्लोबिन के साथ। कल बताया था ना, हीमोग्लोबिन के साथ जब भी CO2 लगता है तो कार्बामिनो हीमोग्लोबिन बनता है, और उसकी शर्त क्या रखी थी, ज्यादा CO2 तो ज्यादा HbCO2, अगर CO2 कम है तो वो ज्यादा नहीं एसोसिएट करेगा। अब यहाँ पर बेटा ये बनता है Hb2 which is carbamino, and 70% CO2 का बेटा क्या होगा, ये वाटर के साथ रिएक्ट करेगा in the presence of enzyme carbonic anhydrase. यही पढ़ाया था मैडम जी ने। और यहाँ पर बनेगा H2CO3 जो फर्दर कार्बोनिक एनहाइड्रेस की प्रेजेंस में H पॉजिटिव आयन और साथ में क्या बनाएगा H3। ये दो चीजें बनी बेटा। यस, यहाँ पर याद है आपको क्या किया था हमने, इधर इधर दोबारा बता रही हूँ, HCO3 नेगेटिव, दोबारा यहाँ पर Ca आएगा और क्या करेगा, HCO3 नेगेटिव और H पॉजिटिव आयन बनाएगा, ठीक है। नाउ ये H पॉजिटिव आयन क्या करेगा, अभी मैंने आपको बताया था ना पीछे, यहाँ पर, यहाँ पर यही स्टेप हो रहा है सारा, दोबारा से सारा ये स्टेप हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर बेटा क्या होगा, यहाँ पर ये H पॉजिटिव आयन, ये जो ब्लड है, ये ब्लड कहाँ से आ रहा है बेटा, ये ब्लड ऑक्सीजनेटेड है, ये ब्लड क्या है, ऑक्सीजनेटेड। अगर ये ब्लड ऑक्सीजनेटेड है मतलब इसके पास क्या है, HbO2, क्या है, HbO। तो ये ब्लड ऑक्सीजनेटेड आ रहा है ऑक्सीजन देने के लिए टिश्यूज को। तो इस टाइम पर हम देखेंगे कि कैसे ऑक्सीजन टिश्यूज में जाती है और कैसे CO2 उठा ली जाती है। तो हर एक स्टेप एक दूसरे पे इंटरलिंक है। CO2 बना, कुछ CO2 प्लाज्मा में डिसॉल्व फॉर्म में गया, कुछ हीमोग्लोबिन के साथ लगा, किसी ने रिएक्ट कर दिया पानी के साथ। अब यहाँ पर जो बना बनाया HbO2 आ रहा था, दैट मीन्स ऑक्सीजन जो एल्वियोलाई, फ्रॉम एल्वियोलाई, एल्वियोलाई से आ रही थी ना ये ब्लड, तो ऑक्सीजनेटेड होगा, तो ये क्या लेकर आ रहा था, HbO2। अब इसके साथ बेटा ये लगेगा, ये लगेगा इसके साथ, H पॉजिटिव आयन लगे इसके साथ, और क्या बना बेटा यहाँ पर, यहाँ पर बना ऑक्सीजन जो कि रिलीज हो गया और HbH, ठीक है। अब ये HbH एक स्ट्रॉन्ग एसिड की तरह काम करता है। ऑक्सीजन की यहाँ पर बेटा क्या हो गई, ऑक्सीजन की यहाँ पर हो गई अनलोडिंग और ऑक्सीजन गया अंदर, ऑक्सीजन गया अंदर। अब बेटा ये जो HCO3 नेगेटिव आयन है ये यहाँ पर अकेला नहीं बैठा रहेगा, ये जाएगा बाहर और इसके बदले अंदर आएंगे क्लोराइड आयंस। इसे हम कहते हैं क्लोराइड शिफ्ट। क्या कहते हैं, क्लोराइड शिफ्ट और हैमबर्गर फिनोमिनन, हैमबर्गर ठीक है, यहाँ पर बेटा जो ये H पॉजिटिव आयन बाहर गए हैं ये क्या करेंगे? ये H पॉजिटिव आयन बेटा जो बाहर गए हैं, सॉरी HCO3 नेगेटिव आयंस जो बाहर गए हैं, ये क्या करेंगे? ये HCO3 negative ion it will react with sodium ion और potassium ion and they will act as a buffer. Now what is a buffer? ये बफर क्या होता है? जो HCO3 नेगेटिव आयन यहाँ पे बने हैं वो बाहर जाएंगे, उनके बदले क्लोराइड आयन आएगा, क्योंकि यहाँ एक चैनल होता है, अदला बदली होती है, और ये ब्लड में प्लाज्मा में जाकर सोडियम पोटेशियम के साथ मिलकर बफर का काम करते हैं। और बफर का काम क्या होता है? उसका काम होता है कि अगर पीएच खराब होती है तो अपना एक आयन छोड़कर या लेकर पीएच को मेंटेन कर। क्या बात ये समझ में नहीं आई तो दोबारा रिपीट कर रहे हैं बेटा हम यहाँ पर कि यहाँ पर टिश्यूज ने CO2 बनाया, ऑक्सीजन लेनी है, कैसे लेगा? यहाँ से जो ब्लड आ रहा है एल्वियोलाई से वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, तो वो क्या बनाकर ला रहा है यहाँ पे? HbO2, HbO2 बनाकर ला रहा है। जब CO2 आया टिश्यूज के पास, जब ब्लड आया तो CO2 का ज्यादा था पार्शियल प्रेशर, CO2 ने क्या किया? वाटर के साथ रिएक्ट, HCO3 नेगेटिव और H पॉजिटिव आयन बनाए। H पॉजिटिव आयन ने इसकी अनलोडिंग कर दी, HbO2 का डिसोसिएशन करवाया और HCO3 नेगेटिव बाहर आए, क्लोराइड अंदर आए। इसे हम कहते हैं क्लोराइड शिफ्ट और हैमबर्गर फिनोमेना, राइट। अब यही जो आरबीसी है, अब जब इसने ऑक्सीजन दे दिया और CO2 उठा लिया, तो अब ये अल्टीमेटली कौन सा ब्लड हो गया बेटा? डीऑक्सीजनेटेड। ये एल्वियोलाई से आ रहा है तो ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। अब इसने CO2 उठा लिया तो ये ब्लड क्या हो गया बेटा? डीऑक्सीजनेटेड। ठीक है, अब ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किसके पास जाएगा बेटा? ये जाएगा एल्वियोलाई के पास। किसके पास जाएगा? एल्वियोलाई। अब एल्वियोलाई में जब ये जा रहा है तो ये यहाँ से क्या क्या बना के जा रहा है, क्या क्या बना के जा रहा है? एक तो इसने बेटा क्या बनाया हुआ है? HbCO2। क्या बनाया हुआ है बेटा एक इसने? HbCO2, और इसने क्या बनाया हुआ है यहाँ पर? HbH बनाया हुआ है। ये चीजें बनाकर लेकर गया है। यही चीजें थी ना आरबीसी में जब ये डीऑक्सीजनेट हो गया और वहां पर गया। फाइन। तो अब बेटा, अब बेटा यहाँ पर जैसे वो एल्वियोलाई के पास गया, इधर कौन सा ब्लड है ये? डीऑक्सीजन। जैसे ही ये एल्वियोलाई के पास गया, इसने देखा पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का ज्यादा है, इसका ज्यादा है पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का इस एरिया में ज्यादा है। तो मैंने कहा था जब भी CO2 का पार्शियल प्रेशर कम होगा ऑक्सीजन का ज्यादा होगा, तो HbCO2 की डिसोसिएशन होगी। तो यहाँ पर बेटा, यहाँ पर क्या होगा, इसके साथ ऑक्सीजन लगेगा और ये क्या हो जाएगा बेटा, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा? यस, यहाँ पर जो आप HbCO2 बनाकर लाए हो, HbCO2 बनाकर लाए हो, अब ये ऑक्सीजन के साथ लगेगा और ऑक्सीजन कहेगा ये मेरा हीमोग्लोबिन है और CO2 रिलीज वो एल्वियोलाई।
तो ऐसे CO2 चला गया। अब दूसरी चीज आपने HbH बनाई है, पहले हाइड्रोजन की आर्मी ज्यादा थी तो उसने HbO2 को तोड़ा। अब किसकी आर्मी ज्यादा है? ऑक्सीजन की। तो अब ये किसको तोड़ेगा बेटा? इसको तोड़ेगा। अब ये क्या बन गया? अब ये क्या बन गया बच्चे? ये क्या बन गया यहाँ पर? ये बना HbO2 plus H positive. अब ये H पॉजिटिव आयन फिर ज्यादा हो गए। अब ये अकेले तो नहीं रह सकते, अब ये अकेले तो रह नहीं सकते, तो इनके रेस्क्यू के लिए कौन आएगा? जो बाहर गया था। बाहर कौन गया था? HCO3 ने। ये H पॉजिटिव आयन इसके साथ लगेगा, रिएक्शन होगा रिवर्स, सेम आयन क्या यहाँ पर कार्बोनिक एनहाइड्रेस के ही प्रेजेंस में रिवर्स रिएक्शन होगा। H2CO3 बना, अगेन फिर क्या बना? H2O प्लस CO2 जो एल्वियोलाई में। तो everything is going in reverse, हर चीज रिवर्स में जा रही है। और इधर क्लोराइड आयन जो अंदर थे वो बाहर चले जाए, तो इसे हम कहते हैं reverse of chloride, reverse of chloride. ठीक है, तो बेटा दोबारा से बता रही हूँ, यहाँ पर CO2 का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हुआ तो CO2 ने वाटर से रिएक्ट किया, H पॉजिटिव आयन बनाए, HbO2 का डिसोसिएशन हुआ, ऑक्सीजन की अनलोडिंग हुई। इधर बेटा क्या बन के आया था? यहाँ पर बन के आया था HbCO2 डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में, क्योंकि ज्यादा होता है ना HbCO2 और HbH भी ज्यादा होता है, तो ये ऑक्सीजन के साथ लगेगा और यहाँ पर इसको तोड़ेगा, तो हाइड्रोजन आयन ज्यादा हुए तो HCO3 नेगेटिव बाहर आएगा, CO2 बनेगा, CO2 बाहर। तो इस तरह से यहाँ पे हमने किसकी अनलोडिंग करी? C, और यहाँ पर हमने किसकी अनलोडिंग करी? ऑक्सीजन। ठीक है, तो हम कहते हैं, हम कहते हैं यहाँ पर कि ये जो पूरा इफेक्ट है हमने इसको नाम दिया बोहर्स इफेक्ट। तो बोहर्स इफेक्ट क्या होता है बच्चा लोग? बोहर्स इफेक्ट होता है कि जब CO2 का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होता है तो ऑक्सीजन की अनलोडिंग होती है, यही कह रहा है ये। दूसरा बेटा ये जो इफेक्ट है ये कौन सा इफेक्ट है? Haldane's effect, just opposite to Bohr's effect. ये क्या कह रहा है कि जब भी पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का बनेगा तो किसकी अनलोडिंग होगी? CO2 की। यही तो बोल रहा है बोहर्स इफेक्ट क्या कर रहा है? Whenever there is increase in partial pressure of CO2 there is unloading of, unloading मतलब उतारना, अनलोडिंग ऑफ ऑक्सीजन, और वो ऑक्सीजन टिश्यूज के पास जाएगा। और हाल्डेन क्या कह रहा है? Whenever there is partial pressure increase in partial pressure of oxygen there is unloading of.
Unloading of CO. ठीक है बेटा, अब ये मत समझना ये सिलेबस से बाहर है, ये है वो है कुछ है, ये ncert ने पूरा प्रोसेस बताया है एक ही पैराग्राफ, ठीक है। और वो पैराग्राफ कौन सा है, जहाँ पे कार्बोनिक एनहाइड्रेज वाली रिएक्शन दी हुई है ना ncert में, उसके नीचे ये लिखा हुआ है, इसको पढ़ लेना। ऑल राइट, तो बेटा ये था आपका how the gases they transport. ये थोड़ा सा आपको ट्रिकी लग सकता है, बट डोंट गिव होप, इसको दोबारा प्लेबैक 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 करके सुनते रहना, आपको समझ आ जाएगा, कोई टफ नहीं है, ठीक है। सब बच्चे समझते हैं, तुम भी समझ जाओगे। तो ये बस आपको इतना पता होना चाहिए कहाँ पे किसका कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है और कौन सा क्या कमाल करता है, ठीक है, कौन सा क्या कमाल करता है, तो तुम्हें तुम्हारे लिए बहुत आसान। तो इस तरह से बेटा, इस तरह से आपका जो गैसेस हैं वो ट्रांसपोर्ट होती हैं। ऑल राइट, आगे चलते हैं बच्चा, आगे पढ़ते हैं रेगुलेशन ऑफ रेगुलेशन। अब Respiration को रेगुलेट भी किया जाता है। यस इट्स ट्रू, रेगुलेशन होता है Respiration का, ऐसी बात नहीं है, बड़ा कंट्रोल सेंटर है यार अंदर, ब्रेन कोई छोटी मोटी चीज नहीं है, दिमाग बहुत बड़ी चीज है, दिल तो ऐसे ही बदनाम है, दिल पे कोई जोर नहीं, जोर तो सारा ब्रेन का लग रहा है। <laughs> ठीक है, तो बेटा रेगुलेशन कैसे होती है Respiration? लेट्स सी। रेगुलेशन बेटा अलग अलग तरीकों से होती है, ठीक है। जैसे आ, कुछ तो हमारे अंदर ब्रेन में ही सीधा सेंटर होते हैं, ठीक है, कुछ जैसे कहते हैं ना कि रेस्पिरेटरी सेंटर होते हैं, और कुछ कीमो रिसेप्टर, कुछ क्या होते हैं हमारे कीमो रिसेप्टर। तो दो तरह की चीजें होती हैं बेटा यहाँ पर, एक आपके कीमो रिसेप्टर और दूसरे रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर। दूसरे क्या होते हैं बेटा, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर या रेस्पिरेटरी सेंटर। तो चलो सबसे पहले हम बात करते हैं रेस्पिरेटरी सेंटर। रेस्पिरेटरी सेंटर की अगर बेटा मैं बात करूं, एक आपका होता है मेड्यूला में और एक होता है बेटा आपका पॉन्स में। के नाम सुने हैं, these are the structure present in your brain. जो आपका मेड्यूला होता है उसमें जो सेंटर है उसका नाम है respiratory rhythm centre. The center that is present, center that is present in your medulla is respiratory rhythm center, whereas the one which is present in pons is the pneumotaxic. ठीक है, ये दो सेंटर हैं। जो आपका रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है मेड्यूला में, ये आपकी नॉर्मल कंडीशंस में इंस्पायरेशन कंट्रोल, कंट्रोल नॉर्मल इंस्पायरेशन।
ठीक है। देखो ये क्या करता है, अगर मैं इस टाइम पर इमेजिन करो, इट्स जस्ट वेग वैल्यू, ठीक है, ये सिर्फ तुम्हें समझाने के लिए, ज़्यादा इस पर जोर मत लगाना। अगर मैं बोलूँ मेरा मेड्यूला इन्फॉर्मेशन देता है तो मेरे में इनहेलेशन होता है फॉर अराउंड पॉइंट थ्री सेकेंड, ठीक है, और उसके बाद जब मेड्यूला इन्फॉर्मेशन देना बंद कर देता है so for something like point two second मेरी एक्सपायरेशन शुरू हो जाती है, क्योंकि उसने इन्फॉर्मेशन नहीं दी, न्यूरल सिग्नल नहीं गए, मसल कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ, तो मेरा एक्सपायरेशन हो। ये इस तरह से तुम्हें BREATHING कंट्रोल रखिए और थैंक्स टू योर मेड्यूला जिसमें रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर। मेड्यूला वैसे एक ऐसा ऑर्गन है ब्रेन का, ऐसा पार्ट है बेसिकली ब्रेन का कि जिसमें एक्चुअल में सारे सेंटर होते हैं। उल्टी वाला सेंटर, हिकअपिंग सेंटर, आपके ये सारे respiratory rhythm centre, cardiovascular centre, ये सारे मेड्यूला में, ठीक है। तो यहाँ पर जो पॉन्स है, P for pons, P for pneumotaxic में जो पी साइलेंट है, ये क्या करता है फिर, अगर ये नॉर्मल BREATHING कंट्रोल कर रहा है, ये क्या करता है बेटा, इसे हम कहते हैं स्विच ऑफ सेंटर। क्या कहते हैं? Switch off centre. ये बेटा क्या करता है, ये आपके टेक्निकली आपके मेड्यूला में जो रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है उसे बताता है, उसे बताता है कि तुम्हें क्या करना है। So it controls this respiratory rhythm centre, जिससे रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर अपना जो रेट है Respiration का वो ऑल्टर कर देता है। रेट का मतलब कितनी breath per unit, right. So ये क्या करता है, it send signals to respiratory rhythm centre and alter, alter मतलब चेंज रेट ऑफ Respiration. तो ये बेटा स्विच ऑफ, इसका मतलब ये नहीं है कि ये Respiration को रोकेगा, ये Respiration का rate change, it never stops और नेवर लाइक स्विच ऑफ नहीं कर दे रहा है एकदम से, ये उसको सिर्फ कंट्रोल। दिस क्लियर? और ये खुद नहीं करेगा, ये किसको बोलेगा, ये मेड्यूला को बोलेगा, ठीक है। तो उस अकॉर्डिंग वो अपनी क्या करेगा, अपना जो Respiration का रेट है उसे। इसके अलावा और क्या होते हैं, इसके अलावा हमारे पास होते हैं बच्चे कीमो रिसेप्टर। कीमो रिसेप्टर, कीमो रिसेप्टर्स क्या होते हैं, ये कुछ ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो केमिकल सेंस करते हैं। Chemoreceptors are protein that sense chemical, ये केमिकल को सेंस करते हैं। और ये बेटा दो तरह के होते हैं, एक सेंट्रल कीमोरिसेप्टर्स जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में होते हैं, मतलब मेड्यूला में, ठीक है, और एक होते हैं पेरिफेरल, एक होते हैं पेरिफेरल जो आपके बाकी बॉडी पार्ट्स में होंगे, स्पेशली ये ब्लड वेसल्स कहाँ होते हैं, blood vessel, in blood vessel.
In blood vessel. और ब्लड वेसल कौन सी? एक कैरोटिड आर्टरी और एक आयोटा। कैरोटिड आर्टरी वो आर्टरी होती है बेटा जो आपके ब्रेन को ब्लड सप्लाई करती है, और जो आयोटा होती है वो आपको पता ही है आपके जो हार्ट में से। तो this can sense, it can sense the partial pressure of CO2, partial pressure of oxygen and partial pressure of H positive ion. Whereas जो central chemoreceptors होते हैं, they can only sense partial pressure of CO2 and H positive. ठीक है, सॉरी uh, मैंने यहाँ पर partial pressure H positive ion बोल दिया, यहाँ पे सिंपल H positive. ठीक है बेटा, ये ऑक्सीजन को भी कर सकते हैं, CO2 को भी, H पॉजिटिव आयन को भी। ये सिर्फ पार्शियल प्रेशर CO2 का और H पॉजिटिव आयन का। उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीजन है। क्या है? हमारा जो ब्रेन है, हमारा क्या है बेटा ब्रेन, ध्यान से सुनना यार मेरी ये बात। If this is your brain, your brain is having some blood vessel, right? But blood vessels में बहुत सारी खराब चीजें, तो ये जो न्यूरॉन्स हैं, हम इन न्यूरॉन्स को नहीं चाहते कि ये बुरी चीज़ों के कांटेक्ट में आए, तो हमने बीच में एक बैरियर लगा दिया। क्या लगा दिया? बैरियर। इसे हम कहते हैं ब्लड ब्रेन बैरियर। क्या कहते हैं? Blood brain barrier. Blood brain barrier क्या करता है? ये ब्लड को न्यूरॉन के डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आने, ठीक है। तो बेटा हमारा जो ब्लड है उसमें 97% ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन के साथ सैचुरेटेड है, तो ऑक्सीजन को यहाँ पर पड़े हुए कीमोरिसेप्टर्स सेंस नहीं कर पाते। ये जो कीमोरिसेप्टर्स है ये ऑक्सीजन को सेंस नहीं कर पाते क्योंकि ऑक्सीजन तो हीमोग्लोबिन के साथ लगा हुआ है। बट CO2, जैसे कि मैंने बताया था, CO2 ज़्यादा सॉल्युबल है, वो अंदर आ जाता है, तो CO2 को ये सेंस कर लेते, ठीक है। तो ये थी CO2 और ऑक्सीजन की कहानी। Now how H positive ion, how H positive ion, CO2 तो अंदर आ गया, उसको सेंस कर लिया। H पॉजिटिव आयंस की क्या कहानी है? जब बेटा ये CO2 अंदर जाती है तो वाटर के साथ रिएक्ट करती है and in turn H positive ions बनाती है, तो इन H पॉजिटिव आयंस को भी आपके कीमोरिसेप्टर सेंस कर लेते हैं। फाइन, तो ये बात याद रखना, ऑक्सीजन सिंस ऑक्सीजन ज़्यादा सैचुरेटेड होती है हीमोग्लोबिन से, तो oxygen plays no role in chemosensitivity और कीमोरिसेप्टर पे ऑक्सीजन का कोई ज़्यादा रोल नहीं होता, रोल होता है CO2 और H पॉजिटिव आयन का। तो अगर मेरी बॉडी में CO2 बढ़ता है ब्लड में, तो CO2 बताएगा मेरे मेड्यूला को, CO2 पहले कीमोरिसेप्टर को बताएगा इनको, और फिर वो मेड्यूला को बताएगा कि भाई CO2 बढ़ गया है, ब्रीदिंग ज़्यादा करो, ऑक्सीजन ज़्यादा चाहिए। पर अगर मेरा ऑक्सीजन का लेवल अप डाउन होता है तो वो कोई रोल प्ले नहीं करता। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन तो ऑलरेडी सैचुरेटेड है।
फ्री फॉर्म में गैस का होना ज़रूरी है, फ्री फॉर्म में गैस का होना ज़रूरी है टू टेल कीमोरिसेप्टर या कीमोसेंसिटिविटी की। फ्री फॉर्म में ऑक्सीजन कम होती है CO2 के कंपैरिजन में, इसलिए ऑक्सीजन प्लेज नो रोल। तो इसको लिख लेना, oxygen, oxygen plays little role, little role in sensitivity of chemoreceptor. Okay, I hope बच्चों आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। So we have respiratory rhythm center that regulate, and here we are chemoreceptor which sense, and ultimately ये भी रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर को ही बताएंगे। Alright, moving further to the terminology of respiration. तो बेटा Respiration में कुछ कुछ टर्म्स बहुत यूज होते हैं, वो क्या है चलो वो देखते हैं। सबसे पहला एक टर्म है बेटा आपका हाइपरकैपनिया। क्या होता है हाइपरकैपनिया? हाइपरकैपनिया उस कंडीशन को कहते हैं when there is more partial pressure of CO। ठीक है, अगर मैं बोलूं ब्लड में हाइपरकैपनिया हो गया, उसका मतलब उसका CO2 बढ़ गया। Cyanosis, blue colouration of blood, और ब्लू कलरेशन ब्लड का कब होता है बेटा? जब हाइपरकैपनिया। आपने देखा होगा ना, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ज़्यादा ब्लू कलर का होता है, ऑक्सीजनेटेड रेड कलर। ठीक है, हाइपोक्सिया, हाइपोक्सिया का मतलब क्या है? हाइपो मतलब कम, there is less partial pressure of in the blood. ये हाइपोक्सिया क्यों हो सकता है बेटा? इस हाइपोक्सिया के अलग-अलग कारण हैं। एक होता है हमारे पास हाइपोक्सिक हाइपोक्सिया, जिसका रीज़न है कि बाहर सराउंडिंग में ही पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का कम है, तो उस वजह से भी बंदे को हाइपोक्सिया हो सकता है। जैसे हाई एल्टीट्यूड पे अगर जाते हैं तो पार्शियल प्रेशर गैसेस का क्या होता है, कम, तो उस, उस टाइम पर जो आपकी बॉडी में हाइपोक्सिया हो रहा है, ऑक्सीजन कमी हो रही है, उसे हम बोलेंगे हाइपोक्सिक हाइपोक्सिया। तो ये क्यों है? Decrease in partial pressure of oxygen atmosphere. ठीक है, दूसरा हाइपोक्सिया है बेटा आपका स्टेगनेंट और इस्कीमिक। ये हाइपोक्सिया क्यों होता है बेटा? ये होता है when there is low blood flow और ब्लड प्रेशर इन ब्लड, मूव ही नहीं कर रहा है तो ये ऑक्सीजन उठाएगा कैसे एल्वियोलाई के पास जाकर, तो उससे भी हाइपोक्सिया हो सकता है। या फिर ऑक्सीजन उठाने वाले ही कम है, बंदे को अनीमिया है, देयर इज लेस आरबीसी।
in the body, तो उस कंडीशन में भी आपको हाइपोक्सिया हो सकता है। तीसरा हिस्टोटॉक्सिक, मतलब कोई टॉक्सिक सब्सटेंस आ गया है जैसे साइनाइड, तो उस कंडीशन में जो साइनाइड है वो सेलुलर Respiration रोक देता है, ऑक्सीजन आगे टिश्यूज के पास ही नहीं पहुँच पाती, आगे यूज़ भी नहीं हो पाती, तो ऐसे हाइपोक्सिया को हम कहते हैं हिस्टोटॉक्सिक। तो ये सारी टर्म्स कई बार यूज़ होती हैं, तो अगर हाइपोक्सिया आ जाए तो याद रखना that is less oxygen in the blood. अभी आगे हमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़नी है, इसलिए मैंने ये टर्म्स आपको पहले ही बच्चा लोग बता दी हैं। चलो अब पढ़ेंगे बेटा respiratory disorder. Let's talk about the respiratory disorders. क्या क्या Respiratory Disorders होते हैं, क्या क्या परेशानियां हो सकती हैं। पहली है एज्मा, हिंदी में अस्थमा, इंग्लिश में एज्मा। एज्मा क्यों होता है बेटा? एज्मा में सबसे पहले होता क्या है, there is difficulty in breathing and there is a wheezing sound due to inflammation of bronchi and bronchioles. Asthma actual में है क्या बेटा? ये एक हाइपर एलर्जी है। क्या है? हाइपर सेंसिटिविटी या एलर्जी है? हाइपर सेंसिटिविटी या एलर्जी। जैसे लोगों को पॉलन एलर्जी होती है, वैसे इस एलर्जी में क्या होता है, आपके जो ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स होते हैं वो इन्फ्लेम कर जाते हैं, उनमें सूजन आ जाती है, जिस वजह से जो इन ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल का ल्यूमन है वो नैरो हो जाता है। ये बंदे की अगर आप देख सकते हो, ये एक फोटो में इस बंदे की ल्यूमन देखो कितनी वाइड है, आराम से एयर जा सकती है। ये जब बंदे को एस्मा है तो उसका ल्यूमन कितना नैरो दिख रहा है ना, आपको दिख रहा है, तो मतलब उसको डिफिकल्टी होगी ब्रीदिंग में, होगी ना। तो यही होता है जब इन्फ्लेमेशन होती है ब्रोंकाई ब्रोंकियोल की, इससे ल्यूमन नैरो हो जाता है। Lumen of bronchi and bronchioles gets narrow. जब ये नैरो हो जाएगा तो अल्टीमेटली क्या होगा बेटा, there will be a wheezing sound. तो सांस लेते वक्त एक साउंड सी, ठीक है, तो टेक्निकली ये इन्फ्लेमेशन होता है। अब तुम्हारे दिमाग में पक्का ही क्वेश्चन आ रहा होगा, काश हम मैम पास होते और मैम से हम ये क्वेश्चन पूछ पाते कि मैम फिर वो इनहेलर क्यों देते हैं एस्मा। बेटा ये कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो इस इन्फ्लेमेशन को कम करती हैं। इनहेल करते हैं ना, इसमें ऐसे केमिकल होते हैं। देखो पीछे ये इनहेल कर रहा था, ये काका सा छोटा सा कर रहा था ना, ठीक है। ये क्या कर रहा है इनहेल, ये कुछ ऐसी केमिकल्स इनहेल कर रहा है जिससे ये जो ल्यूमन है ये वाइडर हो जाए। वो कैसे होगा? इन्फ्लेमेशन करके। तो ये कुछ ऐसे चीज़ें होते हैं, एंटीहिस्टामिन्स होते हैं, एपिनेफ्रिन भी इनफैक्ट होता है, जो इसको क्या करता है, ल्यूमन को नॉर्मल पे ले आता है ताकि उसको प्रॉपरली।
है तो बेसिकली एलर्जी। तो दिस इज अबाउट एस्मा। और अगर आपको याद होगा ये ब्रोंकाई ब्रोंकियोल्स को इन्फेक्ट कर रहा है, तो हम कहेंगे ये किसको कर रहा है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को, लोअर को नहीं। तो कई बार ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है कि एस्मा कौन से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इन्फेक्ट करता है, ये करता है बेटा ऊपर वाली respiratory tract, upper respiratory. Fine. Next emphysema, next है बेटा इम्फाइजिमा। आपने वो सुरेश मुकेश कौन है यार, वो क्या नाम है उसका जो पिक्चरों में पहले आता होता था, आजकल तो वो आता है ना बहुत सारा टार, ये वही टार है देखो लंग्स में, ये टार दिख रहा है, ये इन्फेक्टेड लंग है, ये नॉर्मल लंग। आजकल तो वैसे ही इतना पॉल्यूशन है यार, लोग फिर भी ये करते हैं, क्यों करते हैं समझ नहीं आता, बहुत बुरा होता है। Cigarette smoking is injurious to health, हर जगह लिखा होता है, सिगरेट की डब्बी पे भी लिखा होता है कि इससे कैंसर होता है, फिर भी लोग आंख बंद करते हैं, है ना, करते हैं, they keep on doing, very bad very bad. तो one should not do it, खासकर तुम्हारी एज में तो बिल्कुल भी नहीं। इम्फाइजीमा बेटा एक ऐसी बीमारी है जो ये सिगरेट स्मोकिंग से सबसे ज़्यादा होती है। इसमें क्या होता है बेसिकली, जैसे आपका एस्मा अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इन्फेक्ट कर रहा था, ये लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इन्फेक्ट करता है। ये क्यों होता है बेटा? ये सिगरेट के पीने से, सिगरेट स्मोक, ठीक है। क्या होता है? Destruction in lower respiratory tract, lower respiratory tract specially alveoli, इसमें एल्वियोलाई डिस्ट्रॉय हो जाता है। अगर बेटा एल्वियोलाई डिस्ट्रॉय होंगे, या मैं कहूँ कि रेस्पिरेटरी जोन डिस्ट्रॉय हो रहा है, तो EXCHANGE OF GASES कम होगा। एज अ रिजल्ट इससे क्या होगा, there is decrease in surface area for exchange of exchange of, ठीक है। दूसरा इसमें एक जो सिम्टम दिखता है वो दिखता है बेटा बैरल चेस्ट का। बैरल समझते हो? बैरल समझते हो जिस शेप का होता है बड़ा सा, इतना इतना बड़ा, जिसमें वो फर्मेंट भी करते हैं अल्कोहल वगैरह, इतने बड़े बड़े होते हैं। बैरल चेस्ट क्यों बोलते हैं? क्योंकि बेटा इसमें जब ये ट्रैक्ट खराब होती है तो उसकी इलास्टिसिटी लॉस हो जाती है, ठीक है, इलास्टिसिटी लॉस हो जाती है उसकी, जिससे हम हमारे अंदर जो ब्रोंकाई ब्रोंकियोल्स ये ट्रैक्ट है ना सारी, इसके अंदर इलास्टिक फाइबर्स हैं, ये रबड़ बैंड की तरह काम करते हैं। जैसे हवा की ये फूल जाएगी, हवा वापस गई तो इट विल रिकॉइल बैक। अगर ये फाइबर टूट गए तो क्या ये वाली प्रॉपर्टी हो पाएगी? हो पाएगी। जब हवा अंदर जाएगी वो जो चेस्ट है, जो छाती है, वो ऐसे फूली की फूली रह जाएगी और एक बैरल की शेप में रहेगी। तो इसीलिए इसमें एक चीज़ होती है बंदों को बैरल चेस्ट, और इसीलिए वो खांसते रहते हैं और उनकी जो चेस्ट है वो फूली रहती है। तो ये क्यों होता है? Due to loss of elasticity.
ठीक है, ये हुआ आपका एम्फाइजीमा। नेक्स्ट करते हैं बेटा, नेक्स्ट है ऑक्यूपेशनल Respiratory Disorders. ये क्यों होते हैं? ये वो डिसऑर्डर्स हैं जो बंदे को अपने ऑक्यूपेशन से, वर्क प्लेस से आए हैं। अगर वर्क प्लेस में जहाँ पर मतलब वो काम करता है वहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सपोजर है खा बहुत ख़राब चीज़ों का, जैसे कोल माइन में कोयला उड़ता रहता है और कोयला अगर फेफड़ों में चला जाए तो जो लंग्स है वो काले हो जाते हैं, जिसे ब्लैक लंग डिजीज है। ये भी एक क्या है, ऑक्यूपेशनल Respiratory डिसऑर्डर। वैसे ही जो ग्लास फैक्ट्री में काम करते हैं, अगर उनको प्रॉपर इक्विपमेंट ना दे, वहाँ पे ग्लास उड़ता रहता है, तो वो सिलिका के जो पार्टिकल्स हैं वो उनके लंग में चले जाते हैं और होता है ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, जिसे सिलिकोसिस कहते हैं। या फिर जो ऐसे फैक्ट्री में काम करते हैं जहाँ पे शीट, एस्बेस्टोस की शीट बनती है, तुमने देखा लोगों के घरों पे ग्रीन रंग की एक छत सी डाली होती है, वो एस्बेस्टोस की शीट होती है। वो जब कटती है उसमें से एस्बेस्टोस निकलता है और अगर वो लंग में चला जाए तो एक ऑक्यूपेशनल लंग डिसऑर्डर होता है जिसे कहते हैं एस्बेस्टोसिस। तो ऑक्यूपेशनल लंग डिसऑर्डर बेटा क्या हुए? The disorders that takes place, that takes place due to chronic exposure, chronic मतलब भयंकर, chronic exposure of harmful substances at workplace। ठीक है, इसमें बेटा एक मैंने आपको क्या बताया, ब्लैक लंग डिजीज जो किसकी वजह से होता है, कोयले की वजह से। एक मैंने बताया आपको सिलिकोसिस जो किसकी वजह से होता है, सिलिका की वजह से। और एक एस्बेस्टोसिस जो एस्बेस्टोस की वजह से। इसका सिम्टम क्या है, सबसे ज़्यादा बंदे को कफिंग बहुत होती है। और वो क्यों होती है बेटा, क्योंकि यहाँ पर एक, एक जो सबसे बड़ी चीज़ होती है वो है फाइब्रो, फाइब्रोसिस। यहाँ पर बेटा क्या सिम्टम दिखता है बंदे में, फाइब्रोसिस दिखती है। जो फाइबर्स हैं वो आपकी जो, अ, वॉल होती है ब्रोंकाई ब्रोंकियोल की, उसको बहुत मोटी कर देता है, उसकी इलास्टिसिटी लूज हो जाती है, जिसकी वजह से आपको खांसी आती है, डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग है, ये सब चीज़ है। तो ये चीज़ ज़रूर याद रखना, वहाँ पर फाइब्रोसिस जरूर, जिससे एक थिकनिंग हो जाती है आपके ब्रोंकाई ब्रोंकियोल्स की, and there is difficulty in.
ये था बेटा आपके तीन मेन डिसऑर्डर्स। इसके अलावा कुछ डिसऑर्डर मैं आपको करवाऊंगी जो दो एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है, बट ये आते हैं इनमें से क्वेश्चन, या फिर कह लो कि ये और भी चैप्टर्स में फॉल करते हैं, जैसे न्यूमोनिया। न्यूमोनिया बेटा एक ऐसी बीमारी है, तुमने सुना होगा हमेशा, है ना, लंग्स में पानी भर गया, सुना आप बच्चों ने? आपने सुना होगा कि लंग्स में पानी भर गया, नहीं सुना? नहीं सुना, हम सुना देते हैं यार। तो ये एल्वियोलाई आप देख रहे हो, एल्वियोलाई में एक फ्लूइड भर गया, तो इसको लेमैन लैंग्वेज में पानी बोल देते हैं, पानी भर गया, ठीक है। तो होता क्या है बेटा यहाँ पर निमोनिया में? निमोनिया दो तरीके का होता है, एक होता है एटिपिकल, एक होता है टिपिकल निमोनिया, ठीक है। टिपिकल निमोनिया बैक्टीरिया से होता है, जैसे स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, वेयर एज एटिपिकल होता है वायरस से, फंगस से, प्रोटोजोन, इवन माइकोप्लाज्मा। अगर बैक्टीरिया के अलावा कोई भी आपको निमोनिया होता है उसे हम कहते हैं एटिपिकल, जो बैक्टीरिया करता है उसे टिपिकल कहते हैं। होता क्या है इसमें बेटा, ये बैक्टीरिया आपके लंग्स के अंदर जाता है एल्वियोलाई में, यहाँ गया एल्वियोलाई में बेटा ये क्या कॉज करेगा, इन्फ्लेमेशन कॉज करेगा। क्या कॉज करेगा, inflammation. Imagine this is your alveoli, इसमें बैक्टीरिया आ गया। तो अब यहाँ पर बेटा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपके कुछ मैक्रोफेजेस होंगे, होंगे ना, और म्यूकस सिक्रीटिंग सेल भी होंगे। तो जब यहाँ पर इन्फ्लेमेशन होगी तो जो म्यूकस है उसका प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाएगा और वो म्यूकस यहाँ पर भरने लगेगा, वो म्यूकस यहाँ पर बढ़ने लगेगा। जब बैक्टीरिया अंदर जाएगा तो इन्फ्लेमेशन करेगा जिससे म्यूकस भरने लगेगा। Also bacteria will create pores here, यहाँ पे पोर्स क्रिएट कर देगा। तो जो सराउंडिंग फ्लूइड है टिश्यूज का वो भी अंदर जाएगा, जिसे हम कहते हैं इंटरस्टिशियल फ्लूइड। तो ये जो फ्लूइड इकट्ठा होता है वो इंटरस्टिशियल फ्लूइड मतलब साइड वाले टिश्यू से आया हुआ और म्यूकस होता है। और जब यहाँ पर पानी भर जाता है तो क्या गैसेस यहाँ पर एक्सचेंज हो पाएंगी? नहीं हो पाएंगी। यही होता है निमोनिया। अगर गैसेस एक्सचेंज नहीं होंगी, ऑक्सीजन अंदर नहीं जाएगा, CO2 अंदर बढ़ता जाएगा, जिससे अगर CO2 ज्यादा हो तो आपका ब्लड नीला दिखता है, आपको वो नीलापन आपके फिंगर नेल भी दिखेगा, लिप्स में भी दिखेगा, स्किन भी नीली नीली। तो ये एक सिम्टम होता है निमोनिया का। तो निमोनिया में बेटा क्या होता है, there is inflammation inflammation due to bacteria, और जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आएगा, मैं बैक्टीरिया लेकर चल रही हूँ, जिससे increase mucus production, there is increase mucus production, और क्या होगा, there is pores created, pores created in wall of alveoli, wall of alveoli. ठीक है, अब बेटा इससे क्या होगा, interstitial fluid enters in the lumen, किसका ल्यूमन, एल्वियोलाई। अब इससे क्या होगा, fluid increases in alveoli and there is less, there is less exchange of, there is less of, तो ये होता है बेटा न्यूमोनिया। और जो वो बाकी सिम्टम्स है वो आपको पता है कि फिंगर नेल्स नीले हो जाते हैं, ये हो जाता है, वो हो जाता है, everything will go into place. Okay, इसको लिख लो आप, ऑलराइट, ओके, फिर हम आगे एक और डिसऑर्डर करेंगे। ओके, तो ये था बेटा निमोनिया। हमने अभी तक क्या किया, हमने एस्थमा किया, एम्फाइजेमा किया, ऑक्यूपेशनल लंग डिसऑर्डर किया, निमोनिया किया। अब हम आगे पढ़ेंगे कार्बन मोनोक्साइड पॉइजनिंग। तो बेटा जो आपका ऑक्सीजन होता है वो हीमोग्लोबिन का दोस्त है, उससे भी तगड़ा दोस्त कौन है, कार्बन मोनोक्साइड। कार्बन मोनोक्साइड और हीमोग्लोबिन की यारी ऐसे है कि अगर कार्बन मोनोक्साइड ने हीमोग्लोबिन को पकड़ लिया वो नहीं छोड़ेगा, वो नहीं छोड़ेगा। आपने एक सुना होगा ना कि, अ, एक अगर बंद कमरा है बिना किसी खिड़की विड़की के, उसमें कैंडल वैंडल जला के कभी नहीं होना चाहिए, दिया पूरा टाइम जलाकर, क्योंकि जब वो बर्न होगा तो वो कार्बन मोनोक्साइड छोड़ेगा, और कार्बन मोनोक्साइड अगर हीमोग्लोबिन पे लग जाता है तो वो उसको नहीं छोड़ेगा, जिससे ऑक्सीजन की कमी होती है, that is hypoxia हो जाता है, और ये जानलेवा। और ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, कार्बन मोनोक्साइड पॉइजनिंग। तो क्या होता है कार्बन मोनोक्साइड पॉइजनिंग में बेटा, there is increase in CO. क्या होता है इसमें, इंक्रीज इन सीओ। ये क्या है, अच्छा चलते हैं आगे। ओके, तो बेटा इसमें क्या होता है, there is increase in carbon monoxide, जो किसके साथ लगता है, हीमोग्लोबिन के साथ, और ये यहाँ पर क्या करता है, एक स्ट्रॉन्ग कॉम्प्लेक्स बनाता है। इसकी जो एफिनिटी होती है ना ऑक्सीजन के मुकाबले, वो 200 टाइम्स ज्यादा होती है, times more affinity than oxygen.
और जो ये कंपाउंड बनाता है ये आपके फिंगर नेल्स को चेरी रेड कलर देता है, चेरी रेड कलर। एक तो रेड नॉर्मल होता है, एक ज़्यादा ज़्यादा लाल होता है। जब हम बहुत हाईली पॉल्यूटेड एरिया में रहते हैं वहाँ पर लोगों में देखा गया उनमें भी जो फिंगर नेल्स है बहुत डार्क रेड कलर के थे, तो उससे हो सकता है उन पर्सन्स में जो कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग चांसेस। तो बेटा ये थी आपकी carbon monoxide poisoning. Moving further, okay, to mountain sickness. Mountain sickness की बात करते हैं। अब आपने अगेन ये भी सुना होगा कि जब कोई हाई एल्टीट्यूड पे जा, जाता है, कहाँ पर? हाई एल्टीट्यूड, तो वहां पर पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का कम हो जाता है और बंदे को होता है हाइपोक्सिया। अभी मैम ने सुनाया था, सुनाया था। उससे क्या होता है, उस बंदे को वॉमिटिंग आने लगती है। आपने देखा होगा ना, कई लोग पहाड़ों में जाते हैं उल्टियां करते जाते हैं, सुना? वॉमिटिंग होती है, फटीग होती है, ब्रेथलेसनेस होती है, सांस नहीं आती। अभी देखो वहां पर एक दीदी ने वो लगाया हुआ है, देखो ऑक्सीजन मास्क लगा रखा है नहीं, तो मतलब उसको क्या हो रहा है, उसको सांस नहीं आ रही। तो जब बहुत हाई अल्टीट्यूड पे जाते हो, जैसे लेह लद्दाख वगैरह साइड पे, वहाँ पे आपको एक दिन तो एक्लेमेटाइज करने में लग जाता है। एक्लेमेटाइज मतलब बॉडी को समझाने में कि आप हाई एल्टीट्यूड पे आए हो, उसके अकॉर्डिंग आपकी बॉडी रिएक्ट करती है, आरबीसी प्रोडक्शन बढ़ा देती है, क्योंकि अगर आरबीसी ज़्यादा होंगे जितना ऑक्सीजन आ रहा है वो कैरी करती है। तो यही होता है माउंटेन सिकनेस की, माउंटेन में जाओ और इसकी तरह <laughs> उल्टियाँ करो, कर रहा ना ये उल्टी, उसके उसके वैसे बॉडी साइज से ज़्यादा की उल्टी है, पर चलो एनीवेज ठीक है। तो ये होता है बेटा माउंटेन सिकनेस की हाई एल्टीट्यूड पे ऑक्सीजन कम होने से बॉडी को ये सिम्टम्स दिखते हैं, वॉमिटिंग, फटीग, ब्रेथलेसनेस एक्सेट्रा, ठीक है, ओके। उसके बाद जब थोड़ा दिन आप वहाँ रहते हो तो बॉडी अपने आप क्या हो जाती है, एक्लेमेटाइज। क्या वर्ड यूज करते हैं हम, एक्लेमेटाइज, एक्लेमेटाइजेशन ऑफ बॉडी। कैसे होता है बेटा, जैसे इंक्रीज इन आरबीसी प्रोडक्शन। जो पहाड़ी लोग होते हैं वहां पर उनके होते हैं ना लाल लाल गाल, क्योंकि उनमें आरबीसी हमसे ज्यादा। ओके, नेक्स्ट है बेटा डिकम्प्रेशन सिकनेस, जिसे बेटा हम बेंट्स डिजीज कह देते हैं, बेंट्स, ठीक है, बेंट्स भी कह देते हैं। ओके, डिकम्प्रेशन सिकनेस क्या होता है, ये बेटा डाइवर्स पैरालिसिस भी कहते हैं इसे। जो डाइवर्स होते हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे बेचारे डाइवर ऐसे बैठे हैं, ये ऑक्सीजन सिलेंडर बेचारे को लगाया हुआ है। जब कोई अंडर वाटर डाइविंग करता है, जब कोई अंडर वाटर डाइविंग करता है मतलब पानी के नीचे, जब आप हाई एल्टीट्यूड पे जाते हो, जब आप हाई एल्टीट्यूड पे जाते हो तो हाई एल्टीट्यूड पे आपका प्रेशर बढ़ता है और आपकी सॉरी हाई एल्टीट्यूड पे आपका प्रेशर कम होता है। जब आप हाई एल्टीट्यूड पे जाते हो तो गैसेस का प्रेशर कम होता है। जब आप लो लो एल्टीट्यूड मतलब जब आप डाउन द सी जाते हो, बिलो कहते हैं ना, बिलो द सी लेवल जाते हो, तो आपका गैसेस का जो प्रेशर है वो क्या होता है, ज़्यादा होता है, गैसेस का प्रेशर ज़्यादा होता है। तो whenever you are going down, नीचे there is increase in pressure of gas, increase in pressure of gases, ठीक है। नीचे जाते हुए आपके गैसेस का प्रेशर ज़्यादा होता है। अब बेटा जब डाइवर नीचे जाता है तो नीचे जाते हुए गैसेस का प्रेशर ज़्यादा होता है, तो उसको उसमें क्या चेंजेस आती हैं। अब हमारे पास हम जो वो टैंक लेकर जाते हैं उसमें सिर्फ ऑक्सीजन नहीं होता, उसमें और गैसेस भी होती है, नाइट्रोजन आपकी है, आर्गन भी होती है, ऑक्सीजन। तो जैसे हम नीचे जाते हैं हमारा गैसेस का प्रेशर बढ़ता है, ऊपर हमारी नाइट्रोजन हमारे अंदर एंटर नहीं करती, पर नीचे जब हम जाते हैं तो गैसेस का प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से नाइट्रोजन हमारे के हमारे अंदर आना शुरू, ठीक है। Due to high pressure the nitrogen enters into body, okay. और जब हम ऊपर आते हैं तो डाइवर को ये बोला जाता है कि वो जिगजैग मैनर में ऊपर आए, टाइम लेकर आए, धीरे धीरे। जब डाइवर एकदम से ऊपर आने की कोशिश करता है तो उसको प्रॉब्लम क्या आती है, अब जो गैस हमारे अंदर जा चुकी है बॉडी में, अब वो जैसे ही उसको आप एकदम से लो प्रेशर देना शुरू करोगे तो वो गैस आपके टिश्यूज में से बाहर आनी शुरू होगी, टिश्यूज में से बाहर आनी शुरू होगी और वो ब्लड में जाके बबल बना देगी, जिससे आपकी आर्टरीज में प्रेशर बनेगा और वो फट भी सकती है। समझ आई बात? तो कभी भी डाइवर्स को सीधा नहीं आना चाहिए, डाइवर को कैसे जिगजैग में आना, बिकॉज एकदम से प्रेशर चेंज होगा और एकदम असेंट करेगा, प्रेशर चेंज होने से गैसेस विल मूव आउट, जिससे उसको प्रॉब्लम हो सकती है। So it's always said that, always said that the ascent of a diver should be slow. Why? Because due to change in pressure, nitrogen moves out quickly, which can burst the blood vessel, can burst the blood vessel. और यहाँ पर जो भी उसको होता है बंदे को, उसे हम क्या कहते हैं बेटा? उसे हम कहते हैं डिकम्प्रेशन सिकनेस और, और क्या कहते हैं उसे? बेंड्स या डाइवर्स पैरालिसिस। और क्या सिम्टम्स होते हैं बेटा इसके? और क्या सिम्टम्स हो सकते हैं? उसके घुटने वुटने दर्द हो सकते हैं, फटीगनेस हो सकती है, उसको वॉमिट भी लग सकती है, तो ये सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। हो सकता है उसको चक्कर वक्कर भी आए। Fine, so this is your bends और divers paralysis. All right, moving further to the question. The chronic respiratory disorder due to heavy smoking in which the alveolar walls are damaged is asthma, bronchitis, pneumonia, emphysema.
सिंपल क्वेश्चन है, सीधा क्या पूछ रहा है, ऐसा क्रॉनिक डिसऑर्डर बच्चे जिसमें जो हैविंग स्मोकिंग की वजह से होती है, सिगरेट स्मोकिंग की वजह से, जिसमें एल्वियोलर वॉल डैमेज होता है, वो कौन सा था? एस्मा तो एलर्जी थी, ब्रोंकाइटिस तो पॉल्यूटेंट्स की वजह से होता है, आजकल बहुत लोगों को हो रहा है, ठीक है, दिल्ली में मेरे को तो बहुत हो गया था बीच में। न्यूमोनिया किसकी वजह से होता है? ये organisms causative agent like bacteria. Emphysema किसकी वजह से था? तो इसमें आंसर बेटा क्या बनेगा आपका? ठीक है, कर लोगे ऐसा क्वेश्चन? आगे, lack of pulmonary surfactant can cause asthma, atelectasis, cystic fibrosis and emphysema. चलो इसमें एक मैं आपको नई चीज बताऊंगी, इसलिए मैं ये क्वेश्चन लेके आई हूँ, ठीक है, एक्स्ट्रा चीज बताऊंगी। चलो चलो बताओ क्या होता है ये। Lack of pulmonary surfactant can cause, हमने एक सर्फेक्टेंट किया था, लेसिथिन किया था, secreted by type two cell. क्या करता है ये? It prevents collapse of alveoli, ये किया था। और एल्वियोलाई का कोलैप्स कौन प्रिवेंट कर रहा है? सर्फेक्टेंट लेसिथिन। और कोलैप्स के लिए दूसरा टर्म है एटेलेक्टोसिस, ठीक है। तो एटेलेक्टोसिस क्या है बेटा? कोलैप्स और ऑब्स्ट्रक्शन, मतलब रुकावट। तो ये क्यों होता है? क्योंकि क्या खत्म हो जाता है? सर्फेक्टेंट कम हो जाता है। एस्मा एलर्जी है, सिस्टिक फाइब्रोसिस बेटा इसमें आपकी जो फाइबर्स है उसका डिस्ट्रक्शन होता है। क्यों होता है? क्योंकि एक जेनेटिक डिसऑर्डर है। इम्फाइजिमा आपको पता है सिगरेट स्मोकिंग है। तो आंसर क्या बना बेटा यहाँ पर? ठीक है, ओके, कर लोगे ना? देखो ये आता था तुम्हें थोड़ा थोड़ा। चलो आगे, Which of the following is occupational lung disorder? Anthracis, silicosis, emphysema, botulism. Straightforward question, अगर बाकियों के बारे में नहीं भी पता, जानना भी नहीं है। एंथ्रासिस, एंथ्रैक्स बेटा ये काओ से आती है बीमारी, ये तो नहीं हो सकता। सिलिकोसिस आपको मैंने पढ़ाया है। इंफाइजेमा सिगरेट स्मोकिंग ये नहीं हो सकता। बॉटुलिज्म क्या होता है बेटा? ये यहाँ पर यहाँ पर कुछ इसका लेना देना नहीं है Respiration में, इसका लेना देना कहाँ पर है? इसका है मसल्स के साथ। तो एक क्लोस्ट्रीडियम बॉटुलिनम होता है, वो करता है बॉट, ठीक है। तो क्या आंसर हुआ बेटा? आंसर नंबर टू। आगे, Pneumotaxic center can moderate the function of the respiratory rhythm center. It is present in medulla, pons, cerebrum, cerebellum. वो कह रहा है कि जो न्यूमोटैक्सिक सेंटर है वो रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर का कंट्रोल करता है, और वो कहाँ पर होता है? मतलब न्यूमोटैक्सिक सेंटर कहाँ पर है? कहाँ पर है बेटा? पीपी से पॉन्स। तो आंसर हुआ टू। पहली लाइन तो ऐसे कंफ्यूज करने के लिए, ठीक है। चलो आगे, High PO2, low PCO2, lesser H positive ion concentration and lower temperature are favorable for oxygen hemoglobin dissociation and causes right shift. Favorable for formation of oxyhemoglobin and causes right shift. Favorable for formation of oxyhemoglobin and causes left shift, and favorable for oxyhemoglobin and causes your left. चलो बताओ क्या होगा इसका। अगर मेरे पास ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज्यादा है, बुरे वाला दैट इज CO2 कम है, H पॉजिटिव आयन भी कम है एंड टेम्परेचर भी कम है, तो मेरी शिफ्ट कौन सी बताई थी मैम ने, ये सारी लेफ्ट लेफ्ट शिफ्ट, ठीक है। और लेफ्ट शिफ्ट में बेटा क्या होता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनता है। So there will be formation of oxyhaemoglobin and that causes left shift. Answer बनेगा थर्ड। ओके चलो, तो बेटा it was all about this chapter breathing and exchange of gases. Please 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 do PYQ previous year question of this chapter. Plus please read NCERT and make a good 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 notes. Notes बनाने का एक ही तरीका है, जैसे जैसे मैं पढ़ाती हूँ आप साथ साथ लिखते रहा करो, पॉज करो लिखो, पॉज करो लिखो, और बस उसको साथ साथ। एंड क्वेश्चन अगर लग जाए तो बढ़िया बात क्या होती है। I'll meet you in the next class wherein we'll start with another chapter. कुछ नई नई इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ें सीखेंगे, बट अपना प्रॉमिस बनाए रखना, इस चीज़ को रिवाइज करते रहना। अगर एक चैप्टर हो गया है उसको वहाँ पर धूप बत्ती लगा के किताबों को बंद नहीं करना है, रादर आपको अच्छे से रिवाइज करना है। Give 2 days in a week for revision. For example, Saturdays and Sundays, keep that for revision and keep on revising, revising and revising. This is the only thing that works for biology. बाकी सब कुछ भी नहीं है, सब मोह माया है, राइट? चलो ओके बेटा, बाय बाय, टेक केयर।